पंचान के अनुसार हर महिने सुप्ल पक्ष की अस्टमी को मासिक दोगा अस्टमी मनाई जाती है। तो आईए जानते हैं साल 2024 में अस्टमी मासिक दोगा अस्टमी अर्थार्थ सारदी नवरात्री की महा अस्टमी कब पड़ेगी अस्टमी दिती कब सुरू कब समाप्य के बारे में। और अस्टमी दिती की समाप्ती होगी 11 अक्टूबर 2024 को दोपहर बारा बच के 6 मिनट पर। मासिक दोगा अस्टमी का महातू मासिक दोगा अस्टमी के दिन व्रत्वा पुजन करने से माजग तंबा का आसे वादपाप्त होता है। मानता है कि मा आदी सकती अपने भक्तों के कस्टों को दूर करती है। दोगा अस्टमी व्रत करने से घर में खुश्याली, सुख सम्रिधी और धानाता है। मासिक दोगा अस्टमी पूजाविदी मासिक दोगा अस्टमी करने वाले साधकों को सबतने के दिन साथ एक भूजन गहर करना चाहिए। रातरी में भूमी पर सलंग करना चाहिए। अगले दिन यानि अस्टमी तिती को ब्रह्मो बेला में उठकर घर की अच्छी परासे साफ सफाई कर गंगा जल से पवित्र करें। उसके उपरान गंगा जल युक्त पानी से इसनान ध्यान करें। फिल लाल रंग का लमीन वस्त्र धारर कर आच्मन करें। और अपने आपको पवित्र करें। इस समय मात्मा का ध्यान कर व्रत का संकल्प लें। अप पूजा ग्रह में एक चौकी पर मादुगा की प्रतिमा अथ्वा तस्वी इस्थापित कर सोड सो उपचार करें। मादुगा को लाल रंग अथिपए हैं। अता पूजा में उन्हें लाल पुस्प और लाल फल अवश्य भेट करें। साथी सोला सुंगार और लाल चुनरी भी चनहाएं। अम्मा दुगा की पूजा धूब तीपक आधिसे करें। पूजा करते समय दुगा चालिशा कापाट करें। और निम्म मंट का जाप करें। सरव मंगल मंगली, सिवे सर्वात साधी के, सरण्नेत्वंब के गुरी, नाराणी लूस्तुति, यादे वी सरव भूते सू, मादुर कारू पोर संसिता, नमस्त सरी, नमस्त सरमथ नमोनमा। अंत में आरती आरातना करें, दुन भर उपवास रखें, सादर जाहें, तो दिन में एक बार फल और जल कहर कर सकते हैं, साल एक सक्ती का दमना करें, यदा सक्ती तता भक्ती के भाव से व्रत उपवास करें, शाम में आरती अर्चना के बार फलाहार करें, राते में जागरार क पूजा करते समय या ध्यान रखना चाहिए। पूजा में तुलसी, आवला, दूर्वा, मडार और आग के पुस्प का इस्तमाल नहीं करना चाहिए। अपनी इस इच्छा की पूर्थी के लिए उसमें अमर होने का वर्दान हासिल करने के लिए ब्रह्माजी की घूर तपस्या आरंब की महिसासूर द्वारा की गई इस कफोर तपस्या से ब्रह्माजी पर्शन हुए। और उन्होंने वैसा ही किया जैसा महिसासूर चाहता था ब्रह्माजी ने खुद होकर उसे मन चाहा वर्दान मांगने को कहा। ऐसे में महिसासूर जो सरिफ अमर होना चाहता था उसने ब्रह्माजी से वर्दान मांगते हुए खुद को अमर करने के लिए बात दिकिया। पर उतु ब्रह्माजी ने महिसासूर को अमर्ता का वर्दान देने की बात ये कहते हुए टाल दी कि जननी के बात मुर्थियू और मुर्थियू के बात जन निक्ष्चित है। इसलिए अमर्ता जैसी किसी बात का कोई अस्तित्व नहीं जिसके बाद ब्रह्मा जी की बात सुनकर महिसासों ने उनसे एक अन्य वर्दान मानने की इच्छा जताते हुए कहा कि ठीक है यदि मुर्ति में होना तह है तो मुझे ऐसा वर्दान दे दीजे कि मेरी मुर्त्यू कि इसलिए के हाथ से ही हो इसके अलावा अन्य कोई ड़त मानव या देवता कोई भी मिवा वर्दना कर पाए जिसके बाद ब्रह्मा जी ने महिसासों को दूसरा वर्दान दे दिया ब्रह्मा जी द्वारा वर्दान प्राप्त करते ही महिसासों अंधिकार से एक्दाव हो गया इसके साथ ही बढ़ गया और उसका अन्याय मर्ब के भैसे मुठ्थ होकर उसने अपने सीना के साथ पित्वी लोग पर आखमर कर दिया जिससे धर्ती चारों तरफ से त्राहिमाम करने लगी उसके बल के आगे समस्ते जीवों और प्राडियों को नतमस्तक होना पड़ा जिसके बाद प्रिट्वी और पाताल को अपने अधीन करने के बाद अहिकारी महिसासुने इंद्र लोग पर भी आखमर कर दिया जिसमें उन्होंने इंद्र देव को पराजिद कर स्वर्गिपल कबजा कर लिया महिसा सुगनय परिश से परिसान होकर सभी देवी देवता, त्री देव के पास सहायता मांगने पहुँचे इस पर विष्ञ Communic जी ने उसके अंति के लिए देवी शक्ति के निर्मार की सला दे जिसके बाद सभी देवतां ने मिलकर देवी सक्ति को सहायता के लिए पुकारा और इस पुकार को सुनकर सभी देताओं के सरीव में से निकलो तेज ने एक अत्यंत खुबसूरज सुन्दरी का निर्मार किया। उसी तेज से निकली मा आदि सकती जिसके स्वरूब और तेज से सभी देवता भी अशर चकित हो गया त्री देवों की मदद से निर्मित हुई। देवी दुर्गा को हिमवान ने सवारी के लिए सिंग दिया और इसी प्रकार वहां मौजो सभी देवताओं ने भी मा को अपने एक अस्त्र सस्त्र सौपे और इस तरह स्वर्ग में देवी दुर्गा को इस समस्या हेतु तयार किया गया। माना जाता है कि देवी का अत्युन सुन्दा रूप देकर महिसासुर उनके प्रती बहुत आकरसित होने लगा और उसने अपने एक दूद के जरियो देवी के पास विवा का प्रस्ताव तक पहुचाया। महिसासुर की इस उच्छी हरकत ने देवी भगवती को अत्यदे क्रोधित कर दिया। जिसके बाद ही माने महिसासुर को युद्ध के लिए ललकारा। माधुर्गा से युद्ध की ललकार सुनकर प्रम्हाजी से मिले वार्दान के एंकार में अंदा महिसासुर उन से युद्ध करने के लिए भी तयौर हो गया। और देवी भगवती ने अपने चक्र से इस इदि में महिसासुर का सिर्काते हुए उसका वद कर दिया। अता इस तरह देवी भगवती के हातों महिसासुर की मुत्यू संभा हो पाई। बाना जाता है जिस दिन माभगवतिने सब लोग पित्वी लोग और पाताल लोग को महिसा सुर्गे पापों से मुक्पी दिलाई उस दिन से ही दुर्गा अश्टमी का प्रावर प्रारम हुआ आशा है आपको ये जनकारी पसंद आई भी अगर वीडियो पसंद आई हो तो व हुआ है, हुआ है